हेलो डियर सब्सक्राइबर्स, मैं हूं आपकी दोस्त, तो स्वागत करती हूं आपका बेस्ट केयर ऑफ़ प्रेगनेंसी में, जहां हम बातें करते हैं प्रेगनेंसी से रिलेटेड सभी प्रॉब्लम्स की, उनके सॉल्यूशंस की, और साथ ही मैं भी अपने प्रेगनेंसी एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करती हूं। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं अपनी फ्रेंड की एक स्टोरी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, जिसकी कि अभी delivery होने जा रही थी, कल 30 नवंबर को होने वाली थी, बट उसका Miscarriage हो गया delivery से जस्ट 15 din पहले ही। ऐसा क्या हुआ, उससे क्या गलती हुई, क्या कारण हुए ऐसे कि उसका Miscarriage हो गया। ये पूरी स्टोरी बहुत ज़्यादा इमोशनल है और आपको इससे बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। अगर आप pregnant हैं या, या अभी आपके delivery का टाइम नज़दीक आ रहा है, ये हर उस महिला के लिए इंपॉर्टेंट है जो भी प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रही हैं या pregnant हैं या जिनका delivery का समय नज़दीक है, सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, ताकि जो गलती उससे हुई है वो गलती आपसे ना हो, या फिर क्या ऐसे रीजंस हो गए थे, क्या ऐसी कंडीशन बन गई थी जो उसको इतना बड़ा लॉस हुआ, ऐसे किसी तरह का नुकसान आपका ना हो, इसलिए ये वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, बाद वीडियो के एंड में आपको खुद समझ में आ जाएगा कि क्या गलतियाँ हुई हैं, कैसे आप उससे बच सकते हैं, इसकी टिप्स मैं आपको ज़रूर दूँगी। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और बेस्ट केयर ऑफ़ प्रेगनेंसी पे अगर फर्स्ट टाइम व्यू कर रहे हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। मेरे फ्रेंड ने अभी इसी साल जनवरी दो हज़ार ट्वेंटी, ट्वेंटी ट्वेंटी में कंसीव किया था। इससे पहले भी उसका एक Miscarriage हो चुका था 2018 में, जब उसकी प्रेगनेंसी को 2.5 महीने कंप्लीट हुए थे। उसके बाद उसका एक सडन Miscarriage हो गया था। उसके बाद Miscarriage के बाद उसको कुछ ऐसे रिलेट प्रेगनेंसी रिलेटेड इश्यूज़ आ गए, मेडिकल इश्यूज़ हो गए कि उसको काफ़ी दिक्कत होने लगी कंसीव करने के लिए। उसके बाद उसे काफ़ी ट्रीटमेंट करवाना पड़ा। उसके बाद उसने इस साल जनवरी में कंसीव किया था। प्रेगनेंसी उसकी ठीक चल रही थी, सही थी, कोई प्रॉब्लम नहीं थी। बस खाने पीने के जो इश्यूज़ कुछ महिलाओं के साथ प्रेगनेंसी में होते हैं कि वो सब कुछ नहीं खा सकती हैं, कुछ ही चीज़ें होती हैं जो वो खा पाती हैं, अदरवाइज़ उन्हें उल्टी हो जाती है, इस टाइप की कुछ प्रॉब्लम थी। अदरवाइज़ उसका सब कुछ बढ़िया चल रहा था, कोई प्रॉब्लम नहीं थी, बहुत अच्छे से सब कुछ उसका हो रहा था। वो अपने सारे घर के काम भी खुद ही करती थी, उसे कोई मेड नहीं लग, लगवा रखी थी। वो चाहती थी कि नॉर्मल delivery हो जाए, तो इसलिए वो आराम से सब कुछ खुद ही अपना देख रही थी, कर रही थी और सब ओवरऑल ठीक था सब कुछ। कोई भी उसको प्रॉब्लम होती थी, छोटी बड़ी प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम्स लगी रहती तो वो तुरंत मुझसे शेयर करती थी, तुरंत मुझसे पूछती थी कि अब ज़्यादा वॉमिट हो रही है, क्या करना चाहिए, बैक में ज़्यादा पेन है, क्या घरेलू टिप्स करूँ। कोई टेस्ट करवाती थी तो तुरंत मुझे रिपोर्ट सेंड करती थी, क्योंकि उसको मुझे बहुत ट्रस्ट है। मेरे हस्बैंड डॉक्टर है, मैं फार्मासिस्ट हूँ, तो हमेशा वो मुझसे क्रॉस वेरीफाई अपनी रिपोर्ट्स करवाती थी, तब उसको सेटिस्फाइड होता था।
उसके बाद सब कुछ बढ़िया था, ओके चल रहा था, कोई प्रॉब्लम नहीं थी। उसके बाद फिर जब इधर उसका एट मंथ कंप्लीट हुआ, नाइन मंथ लगा, तो डॉक्टर ने उसको कुछ टेस्ट करवाने को बोले। उसने टेस्ट करवाए, डॉक्टर्स को रिपोर्ट दिखाई उसने, डॉक्टर ने कहा कि सब कुछ ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब सही है। रिपोर्ट सब उसकी नॉर्मल थी, कोई प्रॉब्लम नहीं थी, ऐसा डॉक्टर ने उसको बताया था। और मेरी उससे इधर एक महीने नवंबर से बिल्कुल भी बात नहीं हुई। मेरी उससे लास्ट जो बात हुई थी वो अक्टूबर में हुई थी, क्योंकि इधर बहुत सारे लगातार फेस्टिवल्स, करवा चौथ, दिवाली, भैया दूज, सब इतने सारे फेस्टिवल पड़ गए। और क्योंकि मैं भी ज्वाइंट फैमिली में रहती हूँ तो मेरी भी लाइफ रूटीन बहुत ज़्यादा मेरा बिजी रहता है, तो मुझे बिल्कुल टाइम ही नहीं मिला उससे बात करने का। फिर मैंने अभी दो दिन पहले मैंने सोचा कि अब उसका delivery का टाइम नज़दीक आ गया है, तो एक बार उससे पूछ लूँ कि डॉक्टर ने क्या बोला है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, सब कुछ नॉर्मल है, सिजेरियन होगा कि delivery नॉर्मल होगी, कोई कॉम्प्लिकेशन तो नहीं है। ये सब सोच के मैंने उसको फ़ोन किया। तो मैंने उससे पूछा कि क्या है, क्या चल रहा है, डॉक्टर ने क्या बताया, अब तो delivery का टाइम नज़दीक है, थर्टी को delivery है, तो अब क्या करना है। तो उसने मुझे जो बोला वो सुन के मैं एकदम से शॉक्ड रह गई। उसने कहा कि मेरा बारह को बारह नवंबर को मेरा Miscarriage हो गया। मैंने कहा Miscarriage? मैं बिल्कुल मतलब बिल्कुल एक्सपेक्ट ही नहीं किया था मैंने कि ऐसा कुछ होगा, क्योंकि उसका सब कुछ सही चल रहा था, सारी रिपोर्ट्स उसकी एकदम ठीक आ रही थी, कोई प्रॉब्लम नहीं थी उसे। तो उसने कहा कि आ, मेरा Miscarriage हो गया। मैंने कहा कैसे Miscarriage हो गया, क्या हुआ था? तो उसने बचाया कि बताया कि उसको दो दिन से बच्चे की मूवमेंट नहीं फील हो रही थी। तो मैंने कहा उसको कि तुम्हें दो दिन से बच्चे की मूवमेंट नहीं फील हो रही थी तो तुम चुपचाप बैठी क्यों थी, तुम्हें क्या डॉक्टर के पास नहीं जाना चाहिए था? तो उसने कहा कि मैं इतना नोटिस ही नहीं कर पाई, मुझे लगा कि ठीक है अभी हो जाएगा, अभी हो जाएगा, लेकिन जब दो दिन तक बिल्कुल मूवमेंट ही नहीं हुई तो मुझे गड़बड़ लगी। फिर मैं डॉक्टर के पास गई तो डॉक्टर ने स्टेथोस्कोप से चेक किया, उन्हें कुछ समझ में आया कि कुछ प्रॉब्लम है। उन्होंने तुरंत भेजा अल्ट्रासाउंड करवाने के लिए। जब अल्ट्रासाउंड करवाया तो उसमें बच्चे की हार्ट बीट थी ही नहीं। तो डॉक्टर ने बताया कि आपका Miscarriage हो गया है। हमने कहा अच्छा, और और कोई रीज़न था Miscarriage का, क्यों नहीं थी मूवमेंट, क्या कारण था जो अचानक से सब कुछ सही चलता आ रहा था और उसके बाद अचानक से बच्चे का हार्ट बीट चली गई, मूवमेंट बंद हो गई, ऐसा क्या कारण था? तो उसने कहा कि डॉक्टर ने मुझे बोला था कि आ, कुछ टेस्ट करवाने को, मैंने वो सारे टेस्ट करवाए जो डॉक्टर ने मुझे बोले थे और मैंने सारी रिपोर्ट्स डॉक्टर को दिखाई, उन्होंने रिपोर्ट सब ओके भी की, कहा कि ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है। और उसके बाद Miscarriage के बाद जब मैंने डॉक्टर से पूछा कि क्यों Miscarriage हुआ, तो उन्होंने कहा कि इन्फेक्शन था, कोई ऐसा इन्फेक्शन था जिसे माँ तो बियर कर गई, माँ तो बच्चा झेल ले गई, लेकिन बच्चा स्ट्रगल नहीं कर पाया उस इन्फेक्शन की वजह से, जिसकी वजह से बच्चे की डेथ हो गई। वो इन्फेक्शन कैसे हुआ, कहाँ से आया, मुझे नहीं पता, लेकिन डॉक्टर ने जो रीज़न दिया वो यही था कि जो बच्चे की मूवमेंट बंद हुई, जो बच्चे की डेथ हो गई, वो इन्फेक्शन की वजह से थी। फिर मैंने उससे पूछा कि आगे का क्या प्रोसीजर हुआ, कैसे delivery हुई फिर, क्योंकि बच्चा तो इतना बड़ा हो गया था, पूरा नाइन मंथ कंप्लीट होने वाला था, फिफ्टीन डेज़ बचे हुए थे, तो वो तो delivery का ही टाइम था एक तरह से। तो फिर उसने बताया कि उसको आर्टिफिशियल पेन दिया गया, दवाइयाँ रखी गई जो कि अगर नेचुरल पेन नहीं आते हुए, अब तो वैसे भी बच्चे की डेथ हो चुकी थी तो नेचुरल पेन आने का कोई मतलब नहीं था, तो आर्टिफिशियल पेन दिया गया वो, बट वो पेन इतना ज़्यादा था कि वो बियर नहीं कर पा रही थी। अगर बच्चा ज़िंदा होता तो खुद भी कोशिश करता है हाथ पैर मारने की, delivery हो जाए, लेकिन जब बच्चे की डेथ हो चुकी है तो सारा का सारा प्रेशर फिर माँ को ही लगाना पड़ता है। तो उसने कहा कि इतना ज़्यादा पेन था कि मैं सह नहीं पा रही थी, तो मैंने डॉक्टर से बोला कि मेरी सिजेरियन delivery कर दो। डॉक्टर ने सिजेरियन delivery करके उसके बेबी को बाहर निकाला। उसको बेबी गर्ल हुई थी और बच्चे की बॉडी जब निकाली गई तो वो पूरी नीली पड़ चुकी थी, वो पूरा बच्चे को जहर फैल चुका था शरीर में, जिसकी वजह से बच्चे का पूरा शरीर नीला पड़ चुका था। उसको कहीं ना कहीं ये था कि ये डॉक्टर की लापरवाही की वजह से हुआ है। जब डॉक्टर ने जो मुझे टेस्ट बोले कराने को, जब मैंने सब कराए, मैंने डॉक्टर को सारी रिपोर्ट्स दिखाई, तो वो इन्फेक्शन कहाँ से आया? अगर वो इन्फेक्शन था तो डॉक्टर मुझे क्यों नहीं बताया? एक जो गलती मुझे समझ में आई। दूसरा रीज़न, उसको दो दिन तक बच्चे की मूवमेंट नहीं फील हुई। अगर उसको मूवमेंट दो घंटे तक, तीन चार घंटे तक नहीं हुई थी, अगर तभी उसको डाउट हो जाता तो शायद शायद कि बच्चे को बचाया जा सकता था। ट्रीट करके मेडिसिन से कोई ऐसी कोशिश की जा सकती थी, लेकिन दो दिन तक उसको नहीं ये बात पता चली। फिर उसने अपने इस डाउट को क्लियर करने के लिए कि डॉक्टर की लापरवाही थी या कुछ और था, उसने एक दूसरे डॉक्टर से कंसल्ट किया जो कि उसके हस्बैंड के ही डॉक्टर फ्रेंड थे, मेल गायनेकोलॉजिस्ट। उसने उन डॉक्टर से कंसल्ट किया तो डॉक्टर ने रिपोर्ट देखी और डॉक्टर ने कहा कि ये इन्फेक्शन बचाया जा सकता था, इन्फेक्शन होने से बचाया जा सकता था, बच्चे को भी बचाया जा सकता था, ये कहीं ना कहीं डॉक्टर की लापरवाही की वजह से हुआ है। तो जो इस पूरी मैंने जो आपको स्टोरी सुनाई है, ये जो पूरी उसके साथ हुआ है, इसमें दो चीज़ें बहुत ज़्यादा ध्यान रखने वाली बात है, जो अब आप लोगों के लिए ध्यान रखने वाली बात है कि पहला तो अपने बच्चे के मूवमेंट को हमेशा ट्रैक करते रहिए। ढाई घंटे तीन घंटे अगर बीत गए हैं और बच्चा मूव नहीं कर रहा है तो आप तुरंत केयरफुल हो जाइए। कुछ घरेलू टिप्स होती हैं कि मीठा खा लो तो एक मिनट बाद बच्चे मूवमेंट शुरू कर देते हैं, या फिर बच्चे मूव नहीं करते तो अपने फिंगर से अपने पेट के ऊपर थोड़ा प्रेशर दीजिए।
चारों तरफ। तो अगर बच्चे सो रहे होते हैं तो वो जग जाते हैं, मूवमेंट स्टार्ट कर देते हैं। मैं अपनी प्रेगनेंसी में बच्चे की मूवमेंट को लेकर के ओवर पॉजिटिव रहती थी। मैं हर ढाई तीन घंटे में अपने बच्चे की मूवमेंट को ट्रैक करती रहती थी। अगर कभी ऐसा हो जाता था कि छः घंटे सात घंटे तक मुझे अपने बच्चे की मूवमेंट नहीं मिलती थी तो मैं तुरंत डॉक्टर के पास जाती थी, उनसे चेक करवाती थी। अगर डॉक्टर कहते थे सब कुछ ठीक है, तब जाके मैं सेटिस्फाइड होती थी। यही मैं आप लोगों से कहना चाहती हूँ कि फ़र्स्ट प्रेगनेंसी में अक्सर महिलाएं ये गलतियाँ करती हैं। ऐसे केसेस मैं मैं जब pregnant थी तो मैंने अपनी प्रेगनेंसी के टाइम में भी काफ़ी मेरे पड़ोसी थे, वो भी मुझसे बताते थे, तो ये सब सुन के मैं डर जाती थी, तो मैं इसलिए और ज़्यादा केयरफुल हो जाती थी। तो मैं इसलिए आपसे ये कहना चाहती हूँ कि डरने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ केयरफुल रहने की ज़रूरत है। अपने बच्चे की मूवमेंट को ट्रैक करते रहिए। फिफ्थ मंथ से बच्चे की मूवमेंट स्टार्ट हो जाती है अगर फर्स्ट प्रेगनेंसी होती है तो। उसके बाद बच शुरुआत में बच्चे की मूवमेंट थोड़ी कम होती है, लेकिन जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है मूवमेंट बढ़ती जाती है। अगर बच्चे ढाई से तीन घंटे तक मूवमेंट नहीं कर रहे हैं तब तक तो ठीक है, क्योंकि बच्चे पाँच से छः घंटे तक पेट में सोते भी हैं। लेकिन अगर ढाई तीन घंटे के बाद भी आपको मूवमेंट नहीं मिल रही है तो आप कुछ घरेलू टिप्स करिए, जैसे कि मीठा खा लीजिए, अपने फिंगर से अपने पेट को प्रेस करिए, प्रेशर दीजिए, जिसकी वजह से बच्चे अगर सो रहे होते तो जग के मूवमेंट करते हैं। अगर फिर भी छः सात घंटे बीत चुके हैं और आपका बच्चा मूवमेंट नहीं कर रहा है तो बिना सोचिए समझे टाइम वेस्ट किए सीधे डॉक्टर के पास जाइए, उनसे चेक करवाइए, देखिए कि बच्चा आपका मूवमेंट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, क्या है। बिल्कुल भी इंतज़ार मत करिए, ये गलतियां हैं। और दूसरी बात, अगर आपने लास्ट टाइम में टेस्ट करवाए हैं तो अगर आपको किसी चीज़ को लेके कोई डाउट है और डाउट नहीं भी है तो आप अपनी रिपोर्ट्स को सिर्फ एक डॉक्टर के भरोसे मत बैठिए, दो डॉक्टर को भी दिखा सकते हैं, तीन डॉक्टर को भी दिखा सकते हैं। ये चीज़ें मैंने अपनी प्रेगनेंसी में बहुत की है, मैं कभी भी एक डॉक्टर के भरोसे नहीं बैठी हूँ। तो ये चीज़ आप भी कर सकते हैं, क्योंकि सेकेंड ओपिनियन हमेशा लेना चाहिए, सिर्फ एक डॉक्टर के भरोसे बैठ के कोई भी डिसीजन नहीं लेना चाहिए, कोई भी एक बात पे भरोसा नहीं करना चाहिए। तो इस वीडियो के ज़रिए मैं आपको यही एडवाइस देना चाहती हूँ, आपको यही कहना चाहती हूँ कि इस तरह की गलती आप मत करिए। उसकी जो delivery नहीं हो पाई सक्सेसफुल, उसका Miscarriage हो गया, इस बात का मुझे बहुत ज़्यादा दुख था, क्योंकि मैं दिल से चाहती थी कि उसकी सक्सेसफुल delivery हो जाए, क्योंकि मैं भी एक Miscarriage का पेन झेल चुकी थी। तो मैं चाहती थी कि दिल से उसकी delivery हो, इसलिए मैं हमेशा उसका हालचाल, अपनी Friend का हालचाल लेती रहती थी, जो ज़रूरी टिप्स होती थी मैं उसको देती रहती थी। मैं मैंने उसको बताया था उसकी प्रेगनेंसी के टाइम ये बात कि बच्चे की मूवमेंट को हमेशा ट्रैक करते रहना, कभी भी ये गलती मत करना। I don't know कि कैसे लास्ट टाइम में जा कर के उससे ये गलती हुई, वरना मैंने उसको बताया था और वो करती भी थी, बट मुझे नहीं पता कि उसने अचानक लास्ट टाइम में क्यों इतनी केयरलेस हो गई, वो कैसे उसको नहीं पता चल पाया।
जब उसकी Miscarriage की बात सुनी उसके बाद मेरे दिमाग में बस उसकी वो प्रेगनेंसी की बातें चलने लगी जो वो बहुत ज़्यादा खुश थी उस टाइम पे। जब मैंने उससे पूछा था कि तुम्हारी कोई केयर करने के लिए है घर में कि नहीं, क्योंकि वो अपने उसकी जॉब है उसकी और हस्बैंड उसके हस्बैंड की जॉब की वजह से वो अपने घर मैके ससुराल से दूर रहती है। तो मैंने उससे पूछा तो तुम्हारी केयर करने के लिए कोई है? तो उसने कहा था मुझे किसी की केयर की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरे हस्बैंड ही मेरी बहुत केयर करते। तो ये सब बातें सुन के मुझे बहुत उसके लिए बुरा लगा था, इसलिए मैं चाहती हूँ कि आप में से कभी भी किसी के साथ ऐसा कुछ ना हो तो प्लीज़ केयरफुल रहिए
और बच्चे की मूवमेंट पर बराबर ध्यान देते रहिए। होप सो कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। इससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा कि आपको क्या ध्यान रखना है, क्या बातें हैं, क्या गलतियां हैं जो आपको नहीं करनी है अपनी प्रेगनेंसी में। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मुझसे कुछ पर्सनली पूछना चाहते हैं तो उसके लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है प्रतिभा डबल सिक्स डबल थ्री। मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए bye bye, see you soon, stay happy.